जय मसीह की। मसीह परिवार वचन जीवन कार्यक्रम में आप सभी को हम स्वागत करते हैं और धन्यवाद देना चाहते हैं हमारे साथ में फिर से शामिल होने के लिए, ताकि हम वचन सीख सके एक साथ में और वचन के विषय में जान सके। तो आज का जो विषय है जिसलिए हम बतलाना चाहते हैं वो यह है कि पवित्र आत्मा का सामर्थ हमारे जीवन में, या हम ये कह सकते हैं कि विश्वास पवित्र आत्मा में, क्योंकि बहुत ज़रूरी रहता है कि हम जिस पर विश्वास रखते हैं उस पर भरोसा भी रखना चाहते हैं। और इस समय पर पवित्र आत्मा जो हमारा सहायक है, जो मददगार है, जो प्रभु यीशु मसीह के द्वारा हमें मिला है, हम ये सीख सकते हैं कि किस प्रकार से हम उस पर विश्वास कर सकते हैं। और आज फिर से हमारे साथ में ब्रदर ब्राइन हो चुका है, तो उसके साथ में हम होकर और सीखेंगे। तो क्यों ना हम ब्रदर ब्राइन को स्वागत करें आज के इस कार्यक्रम में। जय मसीह की। वचन जीवन कार्यक्रम में आप सभी को स्वागत करते हैं और धन्यवाद देते हैं आज हमारे साथ में शामिल होने के लिए प्रभु यीशु मसीह के नाम से। वचन ही जीवन है, जीवन ही वचन है, क्योंकि बिना वचन के परमेश्वर को प्रसन्न करना असंभव है।
Amen.
तो आगे बढ़ने से पहले क्यों ना हम प्रार्थना कर ले और आज के इस कार्यक्रम में हम आगे बढ़ेंगे। धन्यवाद देते हैं पिता, आपके जो अच्छाई है, आपके जो प्रेम है, जो अनुग्रह है और दया है सर्वदा के लिए है। अनोखा प्यार है आपका, जो सागर से भी गहरा है, पर्वतों से ऊंचा है, तारों से भी ज्यादा है आपका प्रेम हमारे लिए।
Yes. Mm.
इसीलिए परमेश्वर हम जानते हैं कि आपने अपना पवित्र आत्मा हमें दिया है, जो हमारे साथ में है, जो हमें हमारा जो सामर्थ्य है मदद करता है हर एक कदम पे।
Mm. Yes.
धन्यवाद देते हैं। और जैसे आज हम बातें करेंगे पवित्र आत्मा के विषय में, जो सुनने वाले हैं अपने हृदय को खोले और सीख सके, यीशु के नाम से, आमीन, आमीन।
Amen.
तो आज हम बातें करेंगे विश्वास पवित्र आत्मा के सामर्थ्य में।
Amen.
आमीन। तो हम देखते हैं अगर जब यीशु मसीह जब उस जो जी उठा और उठने के बाद अपने चेलों लोग के पास आया और वो चेलों से बातें करने लगा, बातें करने लगा, उन लोगों को बतलाने लगा।
Mm-hmm.
और हम एक्स के किताब में पहला पढ़ेंगे, वहां पर हम देखते हैं चार पद से कि यीशु मसीह आए और चेलों को इकट्ठे किया और उन लोगों को बतलाने लगा या आज्ञा को दिया कि तुम यरूशलेम से बाहर मत जाना जब तक जो, जो वादा जो परमेश्वर ने या पिता ने किया है जब तक वो मिले नहीं।
Mm-hmm. Mm. Mm.
और यीशु कहता है कि इसके विषय में मैंने बतलाया है।
You're right.
तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जब यीशु मसीह, मैंने एक चीज यहाँ पर देखा आ, भाई ब्रायन की, जब यीशु मसीह अपने चेलों को स्वर्ग के विषय में बता रहा था, उसके चेलों लोग इकट्ठे होकर पूछने लगा कि क्या इस समय परमेश्वर जो इज़राइल है उसका राज देंगे।
Mm. Mm. हम्म।
लेकिन परमेश्वर यहाँ यीशु मसीह स्वर्ग के बातें कर रहा था, उस वादे के बात कर रहा था जो सामर्थ्य मिलेगा उन लोगों को, लेकिन उस समय भी मिला नहीं। और मैं विश्वास करता हूँ यहाँ पर लिखा है कि चेले लोग इकट्ठे होकर, मैं कह सकता हूँ कि पतरस ही आया होगा, क्योंकि पतरस ही हर समय जो कुछ होता है वो पहले ही बोलता है, पूछना चाहता है।
पूछना चाहता है।
तो वो अगर हम देखें तो मैं पढ़ना चाहता हूँ कि यीशु उन लोगों के बतलाया, लेकिन ये जो बात जो पहला पतरस के किताब में हम, पतरस पहला और आठ में देखते हैं, वहां पर यीशु उन लोग से कहता है कि परंतु जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तब तुम समर्थ पाओगे।
हम्म।
तब तुम समर्थ पाओगे जब पवित्र आत्मा आएगा। और ये पवित्र आत्मा अगर हम देखें वचन में देखते हैं तो ये पवित्र आत्मा प्रभु यीशु मसीह ने खुद पिता से प्रार्थना किया आया, और यीशु मसीह कहता है कि जब तक मैं जाऊंगा नहीं ये आएगा नहीं।
हम्म।
तो यीशु मसीह जब गया ये पवित्र आत्मा आया और पवित्र आत्मा सामर्थ लेकर आया।
हम्म। आमीन।
तो मैं नमूने के तौर पर सिर्फ मैं बताऊंगा तो आप इसके विषय में बतलाना। मैं हम लोग अगर पतरस के बारे में ही देखें कि पतरस जब तलक उसके पवित्र आत्मा का सामर्थ आया नहीं इन चेलों लोग के पास, और जब हम पतरस पहले था वो जो कहना चाहते थे कह देते।
हम्म। हम्म। कहता था।
यीशु मसीह से ये भी कहा कि मैं तुम्हारे साथ सर्वदा रहूंगा, नहीं छोड़ूंगा, जब वो क्रूस पे जाने से पहले।
हम्म। हम्म।
लेकिन जब वहां पे वो अकेले था और एक व्यक्ति जब आकर उससे पूछता है कि तुम यीशु मसीह के साथ मेरा, तुम गलील गलीलियन के लोग हो, तो वो कहता है नहीं नहीं मैं नहीं हूँ।
हम्म। हम्म।
दूसरे व्यक्ति आया वही कहा कि नहीं, और जब एक दासी लड़की भी आया तो भी वो कहता कि नहीं नहीं मैं नहीं हूँ।
हम्म।
लेकिन हम देखते हैं कि पतरस के जीवन में बदलाव आया जब वो समर्थ जो पवित्र आत्मा के द्वारा आया, वो खड़ा होकर, यहां पर हम देखते कि वो एक से नहीं बातें कर रहा था, लेकिन जब वो खड़ा होकर वही राज के परमेश्वर या यीशु मसीह के विषय में बताने लगा, वो कह, धर्मशास्त्र कहता कि तीन हजार लोग बच गया।
वो पाया है। हम्म। आमीन।
तो हम देखते हैं कि जब पवित्र आत्मा का जो सामर्थ आता है, जो हम नहीं कर सकते हैं जो अपने जीवन में या मनुष्य या शरीर में, लेकिन सामर्थ के द्वारा वो हम सब कर सकते हैं जो यीशु ने कहा।
हम्म। सही बात है पादरी साहब। जिसे आपने पढ़ा था प्रेरितों के कामों के पुस्तक एक और आठ में ना, कि यीशु मसीह कहता है कि तुम जाकर इंतजार करना, क्योंकि जब पवित्र आत्मा आएगा, सिर्फ हम अगर उस पार्ट को देखें तो तुम सामर्थ पाओगे।
जी। जी। जी।
ये सामर्थ काफी लोग सोचते हैं सिर्फ एबिलिटी है या अनॉइंटिंग है, बट वो सामर्थ था पवित्र आत्मा।
जी।
जब पवित्र आत्मा आएगा तो उसका आने में एक रहेगा सामर्थ, दूसरा है जिसे आपने पतरस के विषय में कहा है, वो अंग्रेजी में हम कह सकते हैं हियाव या बोल्डनेस।
जी।
जो वो डरपोक था अब डरपोक नहीं है, जो वो हाल ही से यीशु मसीह को नकारने वाला था अब उसके लिए अपना जान देने के लिए तैयार है, क्योंकि उसको भी यीशु की तरह मारने के समय उसको भी क्रूसीफाई किया गया, लेकिन उसने कहा कि मैं ये योग नहीं हूँ कि मुझे यीशु की तरह सीधा लटकाया जाए, इसीलिए पतरस को उल्टा लटका कर उसको मारा गया।
नहीं रहे। नहीं, तैयार हो गया। जी।
लेकिन ये बदलावट कैसे आया, वही के विषय में मैं विश्वास करता हूँ आप बात कर रहे हो।
जी।
पवित्र आत्मा का सामर्थ पर जब हम विश्वास रखेंगे, भरोसा रखेंगे कि यीशु मसीह ने ये जाने ला समय, जैसे जो चेले थे वे चाहते थे कि इज़राइल का राज फिर से अपने महिमा में, अपने सामर्थ में स्थापित किया जाए, लेकिन यीशु कहता है ये संसारिक जो स्थापित करने के लिए मैं नहीं आया हूं इज़राइल का देश, क्योंकि वो होगा, वो होगा अपने समय में, इन दिनों में जब यीशु मसीह आकर राज करेगा।
जी। चला।
लेकिन जो राज यीशु मसीह आज लाया है, हमारे अंदर लाया है, वो है पिता का द किंगडम ऑफ गॉड, परमेश्वर का राज।
जी।
इसीलिए तो वे लोग प्रचार करते थे कि परमेश्वर का पश्चाताप करो क्योंकि परमेश्वर का राज तुम्हारे निकट आ गया है।
राज आया
तो यही है सुसमाचार। लेकिन ये समाचार आप यीशु के जाने के बाद, यीशु ने बहुत साफ रूप से कहा कि ये प्रचार राज का या मेरे विषय में मत करना जब तक सामर्थ ना पाओ। बहुत साधारण सिंपल रूप से कहा गया है। ये आप नहीं कह सकते हो नहीं हमको जाकर बताना है पवित्र आत्मा है या नहीं। अगर आप कोशिश करोगे बिना आत्मा के प्रचार करना, आप अपने सामर्थ्य में करोगे और बहुत से लोग नाश होंगे, क्योंकि बाइबल में कहता है द लेटा किल्स।
यस।
सामर्थ में या जो कमांडमेंट आप सिखाते हो शरीर के सामर्थ में, वो लोगों को मारेगा, लेकिन आत्मा जीवनदायक है। तो वो उसको जानना। तो मैं विश्वास करता हूँ, जैसे आपने कहा पतरस के बारे में, अगर उसको पवित्र आत्मा का अभिषेक का जरूरत था, एक सौ बारह लोगों का, बीस, एक सौ बीस लोगों को पवित्र आत्मा जरूरत था प्रचार करने के लिए।
जी। बीस लोग
और अब देखिए, आपने कहा जब वो खड़ा होकर प्रचार किया, तीन हजार लोग, थ्री थाउजेंड पीपल एक ही प्रचार में, क्योंकि उन्होंने वो कुछ बदलावट देखा उनमें, वो अभिषेकता, सी द अनॉइंटिंग कहा जाता है, it's the anointing that makes the difference.
सर। जी।
Anointing कौन है, क्या है? वो है पवित्र आत्मा। तो हमारा विश्वास पवित्र आत्मा के सामर्थ्य में जो यीशु ने भेजा। आपने कहा था एक बात मुझे भी याद आता है अभी थोड़ी देर पहले कि पवित्र आत्मा पिता का वरदान, या आप प्रार्थना करोगे और पिता भेजेगा।
ये बेचेगा।
सी प्रार्थना हम करेंगे पिता से, यीशु के नाम से, वो है एक और जो अभी हम आप बतलाओगे तो बड़ा अच्छा रहेगा, बपतिस्मा।
जी।
दो बपतिस्मा है बाइबल में, और अगर पादरी साहब अगर आप वो पढ़ के हमें बतला सकते हो, जब यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला ने इसके विषय में कहा था कि मैं बपतिस्मा देता हूँ, मेरे बाद कोई और आता है, तो एक मसीह जीवन में दो बपतिस्माएं हैं।
आ रहा है, जी।
आप कहोगे हाँ दो बपतिस्मा क्या है? अभी पादरी साहब आपको बताएगा और हम इसमें थोड़ा और बातें करेंगे।
जी।
पादरी साहब
आ, आ, एक्स में भी कहता है, पहला अगर हम देखें शुरुआत से देखते हैं तो वहां पर भी कहता है, कहता है कि यूहन्ना जो था वो कहता है कि मैं तो बपतिस्मा देता हूँ पानी से, लेकिन मेरे बाद में जो आता है वो बपतिस्मा देगा पवित्र आत्मा के द्वारा।
ओके, हाँ। राइट, आमीन।
तो हम देखते हैं कि जैसे आपने कहा कि दो बपतिस्मा है, इसीलिए हम पानी से बपतिस्मा लेते हैं जो हम पश्चाताप का, लेकिन जो दूसरा बपतिस्मा है जो पवित्र आत्मा का बपतिस्मा है वो हमारे लिए भी बहुत जरूरी है।
पश्चाताप का, जी हाँ, यस, आमीन, बहुत जरूरी है, बिकॉज वो यीशु मसीह ने स्थापित किया था।
जी।
यीशु मसीह से पहले आने वाला, जिसे बहुत से लोग कहते हैं कि पानी का बपतिस्मा नहीं लिया तो चल जाएगा, लेकिन अगर जैसे हम लोग कहते हैं अपने कलीसिया में, अगर कुछ भी यीशु मसीह के लिए जरूरी था, हमारे लिए जरूरी है।
ये जरूरी है।
अगर वो प्रार्थना करता था, हमें प्रार्थना करना है। अगर उसने पानी का बपतिस्मा लिया, ये नहीं कि वो उसने पाप किया था, उसने बपतिस्मा लिया था क्योंकि वो, वो धार्मिकता के लिए चाहिए था।
जी।
आप अगर वो जब पानी से निकला, अ, पानी में जाने से पहले यूहन्ना से कहता है, यूहन्ना उससे कहता है कि मुझे तुमसे आत्मा का बपतिस्मा चाहिए, पश्चाताप का नहीं।
आत्मा का बपतिस्मा ले लिए
तो और तुम आते हो मेरे लिए पास, क्योंकि तुम्हारे पास तो पाप ही नहीं। तो, अ, यीशु कहता है धार्मिकता चाहता है कि कोई कोई कार्य आप करते हो मसीह जीवन में, वो परमेश्वर का धर्म या धार्मिकता कहता है क्षमा करना, धार्मिकता कहता है कलीसिया जाना, धार्मिकता कहता है बाइबल पढ़ना।
ताकि है। जी। जी।
ये नहीं कि बाइबल पढ़ने से परमेश्वर प्रसन्न होता है, लेकिन एक धर्मी जन धार्मिकता का कार्य करता है।
में करता है। हम देखते हैं कि एक्स वन फाइव में ये कहता है कि जो आपने कहा था पढ़ने के लिए, क्योंकि यूहन्ना ने तो पानी से बपतिस्मा दिया है, परंतु थोड़े दिनों के बाद तुम पवित्र आत्मा से बपतिस्मा पाओगे।
Right, right, okay, amen,
थोड़े दिनों के बाद में ये, ये यीशु मसीह ने अपने चेलों से कहने लगा था, क्योंकि वो लोग जानते थे कि बपतिस्मा दे रहे थे लेकिन यूहन्ना दे रहे थे, लेकिन थोड़े देर में, क्योंकि यीशु फिर कहता कि मैंने इसकी चर्चा तुम लोगों से पहले कर चुकी।
right, hmm, hmm, जी, <laughs>
याद रखना, मैं ये कहना चाहता हूं कि आज हमें पवित्र आत्मा की बपतिस्मा लेने के लिए इंतजार नहीं करना है जैसे यीशु ने चेले लोग से कहा था, क्योंकि उस समय यीशु धरती पर ही था जब उस लोगों से बातें कर रहा था, और उसके बाद में गया और पवित्र आत्मा आ चुका है।
नहीं, जी, हम्म, हम्म, आमीन।
और आज हमें सिर्फ विश्वास से उसे लेना बहुत जरूरी है। जब यीशु मसीह को हम प्राप्त करते हैं, ठीक, याद रखना कि जब यीशु मसीह को आप प्राप्त करते हैं तब पवित्र आत्मा का बपतिस्मा जो है उसे आप प्राप्त कर सकते हो।
आप प्राप्त कर सकते हो, क्योंकि ये वरदान, अ, ऐसे होता है। बहुत से लोग सोचते हैं कि चलो मैंने यीशु को अपना लिया, अब मैं आत्मा चाहता हूँ, फिर बपतिस्मा। एक सि-, एक सिस्टम है, एक तरीका है बाइबल में। आप अगर प्रेरितों के कामों में के पुस्तक में पढ़ोगे, बुक ऑफ एक्ट्स, वहां पे दिखाया गया है। आप अगर अच्छे से देखोगे, सबसे पहले पश्चाताप करना, अपने पापों से फिरना और कहना कि मैं पापी हूं, मैंने गलती किया है, और अपने गलती को मुंह से अंगीकार करना कि हाँ मैं पापी हूं।
जी।
दूसरा, वो अंगीकार करने के साथ साथ आप ये कर सक-, कह सकते हो विश्वास करना।
पश्चाताप करना, रिपेंट। दूसरा है विश्वास करना या कि यीशु कौन है, क्या उसने किया आपके लिए, वो दूसरा पार्ट है। तीसरा है मसीह जीवन में आत्मा पाने से पहले बपतिस्मा लेना।
हाँ, लेना।
कभी-कभी ये जो बपतिस्मा लेना और आत्मा से का, का वरदान पाना कभी-कभी स्वप होता है, बट बहुत कम बार ये हुआ। कोर्नेलियस के अगर आप देखोगे एक, एक समय उनके जीवन में हुआ कि, कि जब, क्योंकि कोर्नेलियस पादरी साहब तैयार हो गया था प-, पतरस को आने के लिए, और वो जानता था कि जो कुछ ये व्यक्ति कहने वाला है वो सच रहेगा, मैं उसे अपना लूंगा और मैं चलने फिरने लगूंगा इस चीज में।
यस।
तो वो अलग था। लेकिन अगर आप पूर-, पूरे नए नियम में देखोगे, अ, आत्मा का आना हमेशा पश्चाताप, विश्वास करना यीशु मसीह में, बपतिस्मा लेना पानी से, उसके बाद क्या तुमने आत्मा का वरदान पाया है।
किस्मा लेना।
So receive, uh, uh, repent, believe, uh, be baptized and then receive the gift of the Holy Spirit. ये तरीका है जिसके द्वारा, और पवित्र आत्मा जैसे बपतिस्मा लेना के लिए कोई टाइम नहीं है, उसी तरह अगर आप बपतिस्मा ले लिया, विश्वास कर लिया, बिल्कुल उसी समय आप आत्मा से भर सकते हो। आमीन।
आमीन। हम देखते हैं कि बहुत ज़रूरी है कि हमें आत्मा से भरना, क्योंकि वो सामर्थ हमें मिलता है जीवन में, नॉर्मल लाइफ में ही चलने के लिए सामर्थ मिलता है।
आमीन। जी हाँ,
जब हम किसी योजना को बनाते हैं तो पवित्र आत्मा हमें मदद करता है कि हम क्या योजना बना सकते हैं।
राइट। हम्म, हम्म।
क्योंकि बहुत समय अगर हम देखें तो जैसे कहता है रोमियो के किताब में 8:26 में कहता है कि जब हम निर्बल रहते हैं, कमजोर होते हैं, वो प्रार्थना करने के लिए मदद करता है।
जी,
अगर वो प्रार्थना करने के लिए हमें मदद करता है तो क्या वो हमें किसी, अ, अ, निर्णय को बनाने के लिए या प्लान को बनाने के लिए मदद नहीं करेगा? आए
जीवन के हर एक पल में वो हमारी सामर्थ और अगुवाई करने के लिए दिया गया है।
करता जी।
इसीलिए तो यीशु मसीह ने कहा कि मैं तुम्हें एक सहायक दूंगा, एक मददगार दूंगा, एक सिखाने वाला दूंगा, एक तुम्हारा जो साथ हमेशा रहेगा।
जी। हाँ जी।
हमें और क्या चाहिए? मसीह जीवन में और कुछ चाहिए नहीं। लेकिन ये वरदान पाने के लिए एक तरीका है, विश्वास करना है, पश्चाताप करना है, मन फिराना है, बपतिस्मा लेना है, आत्मा को पाना है। तो पहला जिसे हम कह रहे थे बपतिस्मा है पानी का, पश्चाताप का, लेकिन दूसरा है पवित्र आत्मा का।
का का।
आपका मसीह जीवन अधूरा है बिना आत्मा का बपतिस्मा।
हम्म।
और आत्मा का बपतिस्मा से जब आप भर जाओगे, बाइबल कहता है for the kingdom of God is not only, uh, righteousness and peace but joy in the Holy Spirit.
The Holy Spirit.
तो सिर्फ धार्मिकता नहीं पाना है, लेकिन आत्मा से भर के उस आत्मा की खुशहाली से भरना है। आमीन।
जी, हम देख रहे हैं, हमें याद आ रहा है कि आप जब, आप लोग जब शुरू कर रहे थे तो आपने कहा था कि जब हम प्रचार कार्य करते हैं या परमेश्वर का वचन बांटते हैं, आत्मा से भरना बहुत जरूरी है।
हम्म, हम्म। जी हाँ।
और अगर हम लोग आत्मा से नहीं भरेंगे तो क्या होता है कि हम अपने मन के बात करें, जो मुझे अच्छा लगता है मैं कहूँगा, या जो मैं चा-, सोच सकता हूँ कि वो लोग को क्या अच्छा लगेगा मैं कहूँगा।
सुनाई। हम्म। हम्म।
लेकिन जब आत्मा से भर जाएँगे तो वो मैं कहूँगा जो पवित्र आत्मा चाहता है, क्योंकि कहता है कि वो लोगों के विषय में जानता है, वो जो जानता है वो मैं एक शरीर में होकर नहीं जान पाऊंगा, लेकिन जब आत्मा मुझसे होकर बातें करेगा, पवित्र आत्मा का सामर्थ, वो बातें करेगा।
हम्म, हम्म। हम्म। पवित्र।
अगर हम देखें यीशु मसीह के जीवन में, जब वो बपतिस्मा को लिया था, उसने खुद, जैसे आपने कहा कि बपतिस्मा को लिया था यूहन्ना के द्वारा, और जब वो पानी में या बपतिस्मा लेकर आए तो उसको भी पवित्र आत्मा का वरदान मिला था।
हम्म, हम्म। जी हाँ।
अब आकाश से आकाशवाणी हुआ कि ये मेरे प्रिय पुत्र है और इसका सुन।
वाणी हुई है, आमीन। इसका सुन। हाँ।
और यूहन्ना ने देखा कि बोले जो डब की नाई उसका ऊपर आकर पवित्र आत्मा, याद रखना पवित्र आत्मा कोई डब नहीं है, लेकिन उसके नहीं आए।
डब नहीं, कबूतर नहीं है। सच बात।
तो जब हम देखते हैं कि उससे पहले प्रभु यीशु मसीह ने कोई कार्य को नहीं किया था, जब तक आश्चर्यक्रम नहीं किया था, लेकिन जब पवित्र आत्मा आया उस पर, वो आश्चर्य काम शुरुआत किया वहां से।
हम्म। नहीं किया था, सच बात है। आश्चर्य कर्म नहीं किया। हम्म, हम्म। आमीन।
और वो सिर्फ या तीन साल या तीन साल या चार साल इस धरती पर थे, तीन और आधा साल, चार साल से कम, तीन और आधा साल जब वो धरती पर थे, उसने ऐसे आश्चर्य काम को किया पवित्र आत्मा के द्वारा।
हम्म, तीन और आधा साल लगभग, हाँ जी। हम्म, हम्म। वो
और जाने से पहले उसने कहा कि हम लोग भी कर सकते हैं, लेकिन किसके द्वारा?
जी आत्मा के द्वारा।
अपने आप में नहीं, लेकिन वो आत्मा जो उसने वादा को किया आज हमारे साथ में।
उसी तरह आप, आप मैं देख रहा हूँ आपने लिखा भी है पौलुस के विषय में, अ, सैमसन के विषय में, क्योंकि हमारे पास उतना समय नहीं है, लेकिन आप लोग देख सकते हो दाऊद के पुकार है।
हम्म, जी, इसे में
पाटी साहब कभी आपको सिखाएगा कि किस रीति से परमेश्वर ने दाऊद को बुलाया।
जी।
और दाऊद एक साधारण व्यक्ति था, लड़का था, लेकिन जब उसको अभिषेक किया गया, आत्मा उनके ऊपर आया, वो दाऊद एक भालू को मार सका, वो दाऊद एक शेर को मार सका, वो दाऊद, दाऊद गल-, गोलियत को मार सका।
जी, रात को मार सका,
कब? तब तक नहीं जब तक आत्मा नहीं आया।
आत्मा नहीं आया।
लेकिन आज हम, हमारा ये सौभाग्य है कि हम यीशु को जान सके। आत्मा हमारे अंदर हमेशा वास कर सकता है और आप उसको शोकित कर सकते हो, लेकिन वो आपको छोड़ेगा नहीं।
जी हाँ,
बहुत से लोग सोचते हैं कि जैसे दाऊद ने कहा यीशु पवित्र आत्मा मुझे छोड़ के चला जाएगा। एक सच्चा मसीह विश्वासी जो यीशु को अपना प्रभु बना, आ, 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 अंगीकार कर कर उसको अपना प्रभु ठहराया है, आत्मा आपको छोड़ेगा नहीं, आप शोकित कर सकते हो, लेकिन आप यीशु को त्याग सकते हो। उसके बाद परमेश्वर जाने और आप जाने आपका कार्य क्या होगा। लेकिन मेरा ये, हमारा यही, अ, उत्तेजित है और यही हमारा निवेदन है कि आप भी उस जगह पर आए जहां पर ये वरदान आप पाए, क्योंकि सामर्थ में आप कुछ नहीं कर सकते हो, लेकिन आत्मा के सामर्थ से और विश्वास उस आत्मा पर करना कि वो मेरे अंदर है, मुझसे कार्य करेगा।
जी,
आप भी प्रार्थना करोगे, लोग चंगाई प्राप्त किए। आप भी उस आत्मा सामर्थ देता है प्रार्थना करने के लिए। हम में उन सामर्थ नहीं है वो प्रार्थना करने के लिए जो परमेश्वर के इच्छा के मुताबिक है, लेकिन जब आत्मा अगुवाई करेगा वो हर एक प्रार्थना परमेश्वर की इच्छा के मुताबिक होगा।
इच्छा,
आमीन।
आमीन।
तो मैं आप, आप ये बड़ा खुशहाली लगता है सुनने के लिए कि जैसे आपने कहा कि वो आत्मा हमें छोड़ेगा नहीं, हम उसके निराश कर सकते हैं, इसलिए क्यों हम उसको निराश करें?
हम्म। हम्म। नहीं
अगर हम उसे अपने जीवन को दिया है और कहता है कि वो मुझे अगुवाई को करे। प्यारे लोग, मैं कहना चाहता हूँ आपसे कि जब आप पवित्र आत्मा की अगुवाई में चलोगे तो वो आपको ऐसा सामर्थ, ऐसा मदद करेगा कि आप अगर पीछे को मुड़ के फिर देखोगे तो आप जान सकोगे कि क्या गलत मैं कर सकता था, लेकिन पवित्र आत्मा के अगुवाई से मैं कहाँ पहुंच चुका, बच गया है।
बच गया। आमीन। प्रेज़
तो ये समय हम देना चाहते हैं आपको जब हम समाप्ति पर आ चुके हैं, और ये समय मैं देना चाहता हूँ, जैसे पादरी साहब ने कहा था कि पहला तो है जो हमें पश्चाताप करना है और फिर प्रभु यीशु मसीह को अपनाना है या उस पर विश्वास करना है।
विश्वास। हम्म।
तो मैं चाहूंगा कि आप, अगर आपने ये वचन को सुना और चाहते हो कि प्रभु यीशु मसीह को अपनाए, तो ये समय आपका है।
हम्म।
आ, पादरी साहब अगर बोलेगा और आप उसके बी-, पीछे बोलना, और फिर उसके बाद में जो जैसे इसने कहा कि बपतिस्मा लेना है, और पानी का बपतिस्मा और फिर पवित्र आत्मा का बपतिस्मा।
हम्म।
लेकिन मैं आप सभी से ये कहना चाहता हूँ, शायद, शायद जैसे कोलोनियस के साइन था वो, मैं कहूँगा कि उसका जो अनुग्रह था वो तैयार था, और जब उसने बपतिस्मा लेने से पहले पवित्र आत्मा का बपतिस्मा लिया। मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप अगर सुन रहे हैं हमें, याद रखना परमेश्वर का जो वचन में दूरियां नहीं है।
हम्म। नहीं।
आप सुनते हो परमेश्वर का वचन में वो सामर्थ्य है। तो अगर इसके बाद में जब पादरी साहब आपको प्रार्थना करेगा और उसके बाद में अगर आप पवित्र आत्मा का बपतिस्मा लेना चाहोगे, मैं चाहूंगा कि हमारे साथ में भाई ब्रायन है, वो प्रार्थना को करेगा उसके बाद में, और आप प्राप्त अपने घर पर या अपने कर्म कमरे में भी होगा, वहां पर आप प्राप्त करोगे, क्योंकि परमे-, यीशु मसीह या उसका पवित्र आत्मा के लिए आप जहां पर हो वो आपको मदद करेगा।
और कभी कभी ऐसा होता है, आप यीशु मसीह को जानते हो, बपतिस्मा लिया है पानी का, लेकिन आत्मा का बपतिस्मा कभी पाया नहीं, और आप सोच रहे हो किस रीति से होगा।
जी। हम्म।
इस रीति से होगा जिसे आपने अपने शरीर को दिया पानी में, पादरी को नीचे ले जाने के, डुबाने के लिए, उठाने के लिए, उसी तरह आपको आवाज देना है, वचन वो देगा, आपको बोलना है। और जब आप कुछ बोलोगे, आवाज निकालोगे, तब तो वाणी आएगा। बहुत से लोग आपको कहेंगे कि कैसे मैं जानूं वो है। बाइबल कहता है अगर तुम आत्मा मांगोगे या ब्रेड मांगोगे वो ब्रेड देगा।
जी।
तो अगर आप आत्मा का वरदान मांगोगे वो आत्मा का वरदान ही देगा। सो सबसे पहले हम प्रार्थना करें, मेरे साथ आप कह सकते हो, दयावान पिता, मैं आपके पास आता हूँ, मैं पश्चाताप करता हूँ अपने सारे पापों से
दयावंत पिता, मैं आपके पास आता हूँ, मैं पश्चाताप करता हूँ अपने सारे पापों से जो मैंने किया आपके विरोध, मुझे क्षमा कर, लहू से धो के साफ कर।
जो मैंने किया आपके विरोध, मुझे क्षमा कर, लहू से धो के साफ कर। यीशु, मैं आप पर विश्वास करता हूँ
यीशु, मैं आप पर विश्वास करता हूँ
कि आप परमेश्वर की ओर से आए,
कि आप परमेश्वर की ओर से आए, मेरे पाप के लिए क्रूस पर मारे गए, गाड़े गए, तीसरे दिन जी उठे
मेरे पाप के लिए क्रूस पर मारे गए, गाड़े गए, तीसरे दिन जी उठे और फिर से आने वाले हो।
और फिर से आने वाले हो।
मैं आज से आप पर विश्वास करता हूँ, यीशु ही मेरा प्रभु है और यीशु की मैं सेवा करूंगा।
मैं आज से आप पर विश्वास करता हूँ। यीशु ही मेरा प्रभु है और यीशु की मैं सेवा करूंगा।
यीशु, धन्यवाद मुझे क्षमा करने के लिए और अपने आत्मा से भरने के लिए
यीशु, धन्यवाद मुझे क्षमा करने के लिए और अपने आत्मा से भरने के लिए इस वक्त यीशु के नाम से आमीन, आमीन, आमीन।
इस वक्त यीशु के नाम से आमीन।
तो हम जानेंगे, जान चुके हैं कि आपने इस मसीह को अपना लिया, ग्रहण को कर लिया है। तो मैं चाहूंगा कि ब्रदर आप सभी
<coughs> Excuse me. <clears throat> हम प्रार्थना करेंगे <clears throat> और आप आत्मा से भर सकते हो। और आप ये भी कर सकते हो कि जब हम प्रार्थना करेंगे आप अपने आप को खोल सकते हो, कह सकते हो कि हे प्रभु मेरे जीवन में आ और मुझे आत्मा से भर। <clears throat> आप वरी नहीं करना मेरे आवाज के लिए। हम प्रार्थना करेंगे, आप प्रार्थना कीजिए। <clears throat> Father, I pray right now that your power will flow.
Yes, Lord. Yes, Almighty God.
<laughs> Yes, Lord, even right now, the anointing, baptize them, Lord, with your Holy Spirit.
Yes, yes, yes. Oh, hallelujah.
Receive the gift of the Holy Spirit right now.
Oh, yes, yes.
आप बोलिए, आप बोल सकते हो। उसी पवित्र आत्मा जब आता है, आप अन्य भाषाओं में भी बातें करने लगोगे।
Oh, give you praise, Lord.
आप कहोगे कि ये अन्य भाषा, yes, that's the Holy Spirit right now.
Oh, give you praise. Yes.
Be filled with the Holy Spirit.
Yes.
Be filled to overflowing with the Holy Spirit. Let the joy of God hit you right now.
Yes, Lord.
Father, thank you. Thank you for the anointing, Lord.
Oh, yes.
Thank you for the anointing, Lord Jesus.
Hallelujah.
Fill them to overflow. They will never be the same.
Yes.
In the name of Jesus. Lord, oh, pakare de mandara la mo shikara ra basate ele mompra tataya ra bashatara mahande. Amen. See, देखा आपने क्या हुआ? पवित्र आत्मा आपको भर रहा है। ओ, जितना आप खोल कर और प्रार्थना करोगे, जितना आप और अन्य भाषा में बोलोगे, जितना आप धन्यवाद दोगे, वो सामर्थ्य आपके अंदर कार्य करेगा और आप झूमते हुए प्रभु यीशु मसीह की सेवा करोगे। आमीन।
Amen and amen. धन्यवाद भाई, आ, भाई ब्रायन।
आमीन।
और अगर आपने इस मसीह को लिया है पहली बार तो जरूर हमें कांटेक्ट कीजिए ताकि हम आपको मदद कर सके इस विश्वास के, अ, कार्य में आगे बढ़ने के लिए। और अगले मिलने तक ये याद रखना, यीशु मसीह ही प्रभु है।
यीशु मसीह ही प्रभु है।
Bye bye.
Learn more from God's Word and send us your prayer request by visiting our website www.jclm.org, or you can like our Facebook page, Jesus Christ is Lord Ministries, to keep up with the Now Word of the Lord for the season. Follow us on Instagram, JCLM Fiji. Better still, subscribe to our YouTube channel, JCLM Fiji, to receive the latest teaching of God from the ministry.